Hi everyone, welcome to my channel. और आप इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए गाइस, अपने काम में व्यस्त रहिए, सक्सेस होते रहिए गाइस। देखते हैं आके आपके लाइफ में गॉड आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। यहाँ पे टू फाइल्स रखे रहेंगे गाइस, क्या मैसेज आपको दे रहे हैं, आपको जो सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ईश्वर जो है आपको कुछ गाइडेंस देना चाह रहे हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं अर्जेंट। देखते हैं वो क्या आपके लिए कह रहे हैं गाइस। यहाँ पे आपके लिए कार्ड निकल कर आया है गाइस कि बच्चे तुम बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में दुखी हो, दर्द में हो, पीड़ा में हो, तो इतना दुखी क्यों हो तुम? तुम्हारे अंदर जो अकेलापन है उसको छोड़ने की कोशिश करो। जो तुम्हारे अंदर अलोननेस है, जो अकेलापन है, उसको छोड़ो, उससे आगे बढ़ो। अगर तुम नहीं आगे बढ़ोगे तो तुम सदा ही दुखी रहोगे। और अकेलेपन में देखिए गाइस, बहुत ढेर सारे विचार आते हैं, अच्छे विचार आते हैं, ख़राब विचार आते हैं। तो आप अकेलापन छोड़िए, दुखी मत रहिए। यहाँ पे गॉड ईश्वर बोल रहे हैं कि खुद से प्यार करें, सेल्फ लव करें। यहाँ पे सेल्फ लव करेंगे तो आपको बहुत गहराई भरी अनुभूति होगी, अंदर से आपको अच्छा फील होगा, गुड फील होगा, जिससे कि आप खुश रह सकते हैं। और आपके अंदर जो भी अकेलापन है, जो भी अ, अंदर मन में खराबियां हैं, गंदगी है, वो बाहर निकलेगी गाइस। और यहाँ पे गॉड ये भी बोल रहे हैं कि अपने आप को खुश रखने की कोशिश करो। अपने आप को खुश नहीं रखोगे तुम हमेशा ही दुखी रहोगे। तो सेल्फ लव करो, कुछ समय अपने भी लिए निकालो, कुछ ईश्वर के लिए भी निकालो, अपने लिए भी निकालो, अपने लिए भी कुछ काम करो, खुद से भी प्यार करो, म्यूजिक सुनो, मंत्रों का जाप करो, चैटिंग करो ईश्वर की। यहाँ पे आपको दुखी रहने से कुछ नहीं मिलने वाला है, निराश रहने से, अकेलापन रहने से कुछ नहीं मिलने वाला है। आप खुद से प्यार करो, खुद से प्यार करोगे तो खुशियाँ अपने आप आपके पास चलकर आएंगी। ईश्वर आपसे ये बोल रहे हैं। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है गाइस तो आप मेडिटेट कर सकते हैं, कुछ मंत्रों का चैटिंग कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं, जिससे आपके मन में जो भी बैड थॉट्स आ रहे हैं, बैड एनर्जी आ रही है, अकेलापन की भावना आ रही है, वो सभी दूर हो जाएंगे।
यहाँ पे आपके लाइफ में कोई न्यू बिगनिंग होने वाली है, गॉड बोल रहे हैं कि कुछ नई शुरुआत होने वाली है। फर्स्ट ऑप्शन, यानी नई शुरुआत किसी चीज़ की भी हो सकती है गाइस। आपके लव लाइफ की शुरुआत हो सकती है, कैरियर की शुरुआत हो सकती है, यहाँ पे नया नौकरी यानी आपकी जॉब की भी शुरुआत हो सकती है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपके लाइफ में न्यू बिगनिंग आ रहा है तो उस न्यू बिगनिंग को बटोरने की कोशिश करें। नया जॉब आ रहा है, नया कैरियर आपका बन रहा है तो उसको शुरुआती दौर में अगर आप कैच कर लेते हैं तो आपको सक्सेस और सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है गाइज। यहाँ पे ईश्वर बोल रहे हैं कि मान लीजिए कोई ऐसे गरीब बच्चे हैं जो शिक्षित नहीं है, उनको कोई शिक्षा देने वाला नहीं है, तो आप उनको थोड़ा सा अपना समय दें, उनको शिक्षित करें, उनको पढ़ाएं, उनको लिखाएं, उनको थोड़ा सा एजुकेशन आप देते हैं तो आपके लाइफ में जो भी दुख दर्द आ रहा है वो भी दूर होने लगेगा गाइस। यानी कहने का मतलब ईश्वर ये बोल रहे हैं कि आप दूसरे का बहुत अच्छी तरह से हेल्प कर सकते हैं एजुकेशन लाने में, या फिर उनको सही राह दिखाने में, सच्ची राह दिखाएंगे तो आपको न्यू बिगनिंग तो मिलने ही वाली है गाइस। 141% आपको न्यू बिगनिंग आपके लाइफ में ज़रूर से ज़रूर मिलेगी। ये सब करके देखिए गाइस, फर्स्ट ऑप्शन आप बहुत ज़्यादा सक्सेस और सफल रहेंगे। यहाँ पे देखिए गाइस, सेकंड ऑप्शन आया है कि आपके लाइफ में जो है स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रहा है, आध्यात्मिक विकास हो रहा है आपके लाइफ में, आपका अवेकिंग हो रहा है आध्यात्मिक क्षेत्र में, स्पिरिचुअल क्षेत्र में आप बहुत जागरूक हो रहे हैं। यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा ये बताया जा रहा है कि अगर आपका जो मन भटक रहा है, ध्यान भटक रहा है गाइस, तो उस ध्यान को आप केंद्रित करें, यानी एकाग्रता लाएं अपने मन में। कोई भी चीज़ आपका मन में बहुत बेचैनी है या इधर-उधर की बातें सोच रहा है तो थोड़ा सा आप किसी भी मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं, या यानी कोई भी योजना बनाइए उस पर अपना ध्यान केंद्रित करिए, उद्देश्य को पहले अपने ध्यान में रखिए, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, तब जाके उस कार्य को करेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। यहाँ पे गॉड के द्वारा बोला जा रहा है कि आप थोड़ा कटु वाणी बोलते हैं तो अपने वाणी को मधुर बनाइए, सरल बनाएंगे, अच्छा बनाएंगे तो आपके आगे सभी लोग झुकेंगे गाइस।
अगर जिसकी वाणी मधुर होती है, आप अच्छा बोलते हैं, मीठा बोलते हैं, तो सभी आपके आगे पीछे डोलते हैं गाइस। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि थोड़ा सा आप अपने को सरल बनाइए, अच्छा बनाइए, मधुर बनाएंगे तो आपके आगे पीछे लोग घूमेंगे, आपके कहने को मानेंगे, आपकी इज्जत जो है करेंगे, मान सम्मान करेंगे गाइस। और आपको उतना नेम फेम प्रेम स्नेह सब कुछ मिलेगा गाइस आपके लाइफ में। ईश्वर बोल रहे हैं आपका समय बहुत अच्छा शुरू होने वाला है गाइस, बहुत जल्दी आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। आपके अंदर थोड़ी बहुत कुछ बातों को लेकर आप बहुत अहंकार थोड़ा बहुत है गाइस। आप हो सकता है बहुत सुंदर हैं, हो सकता है बहुत इंटेलिजेंट है, हो सकता है बहुत आपका कैरियर अच्छा है जिसके कारण, या हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा अपने आप को अच्छा समझते हो जिसके कारण थोड़ा सा अहम की भावना हो गई है। उस अहम के भावना को ईश्वर बोल रहे हैं, गॉड बोल रहे हैं, छोड़ो, छोड़ दो अपने अहंकार की भावना। तो आप जब अहंकार की भावना छोड़ेंगे तो आप एकदम सरल बन जाएंगे, राममय बन जाएंगे और आपका मन जो है बहुत ही ज़्यादा सरल हो जाएगा गाइस। सरल मीन्स बहुत ही साधारण, बहुत ही एकाग्रता, बहुत ही संचित दिमाग से आप काम करेंगे। और यहाँ पे ये भी बोल रहा है कि जो आप स्वप्न देखते होंगे गाइस, आप लिख के बताइएगा, आप जो भी सपने देखते होंगे वो सपने हमेशा सच होते होंगे। आप जो भी सपने देखेंगे, आज नहीं कल, कल नहीं परसों, वो सपने ज़रूर से ज़रूर सच होते होंगे। आपके सपने जो हैं पूरी तरह से सच होंगे गाइस, क्योंकि आपका सिक्स सेंस ईश्वर बोल रहे हैं बहुत ही तेज़ी से चलता है। आपका क्राउन चक्रा भी बहुत ही बैलेंस में है, जिसके कारण आपको कोई भी चीज़ होने वाला रहता है तो आपको स्वप्न में दिखाई देता है। आप खुद भी परेशान होते हैं कि यह मेरा सपना इतना सच्चा कैसे हो सकता है, मेरा सपना स्वप्न कैसे सही हो सकता है। आप खुद भी आप आम, सोचने लगते हैं कि ये सब मेरे साथ क्या हो रहा है। ये सब आपके साथ इसके लिए होता है गाइस कि आप एक सरल और सच्चे इंसान बन रहे हैं। आपको अहंकार छोड़ना है, अच्छा समय आ रहा है और ईश्वर स्वयं आपका साथ दे रहे हैं गाइस। गॉड आपको बोल रहे हैं कि तुम्हारी लाइफ जो है अच्छे समय से गुजर रही है, तो उसको थोड़ा सा अपने लिए जियो और अच्छे समय को हमेशा अच्छे तरह से जीना चाहिए गाइस। तभी आपकी लाइफ में प्रेम, स्नेह और सक्सेस ज़रूर रहेगा गाइस। यही रीडिंग थी आज की।